अलो गाईज आज के इस वीडियो में जिकेंगे ब्लेक टॉन रीटचिंग करना अगर आप भी करना जाते हैं इस तरह रीटचिंग तो वीडियो गौन तो जूल देखना वीडियो पसंद आए तो लाइक कमेंट और शेयर करना और चैनल को सब्सक्राइब करना मत बूलना तो अचरिइन के असपास और ब्लेक्स को कम कर लेना इस अभी को अभनी पोटो के अनुसार एडशन करना आ है अब चलना है करना के शिचेशन को कर देना है इसे अभी के situation को minus hundred कर देना है ताकि black tone आसेगे green वाली color के situation को minus hundred कर देना है और इसके hue को भी minus hundred कर देना है और अब yellow पे चलना है और इसके situation को minus hundred कर देना है और luminance को कम कर देना है minus thirty तक और इसके hue को भी कम कर देना है अब orange color पे चलना है इसके situation को minus 20 तक करना है और luminance को बढ़ा लेना है अपनी skin tone के अनुसार इसको बढ़ा लेना है पीशे कर देना है done और अब चलना है effects वाले तूल पे और याने बाद इसकी clear tree को बढ़ा लेना है 27 के असपास और dehaze इसको 5 तक बढ़ा लेना है और विगनेट को कम कर लेना है minus 45 के असपास और mid tone mid point है इसको फूरा कम कर लेना है और feather को फूरा बढ़ा लेना है विगनेट है इसको फूरा वर कम करना है minus 35 के असपास कर लेना है ताकि corner सब black हो सके तर चलना है next tool पे और यहां से इसके सास्मिंग को बढ़ा लेना है 20 तक अफिर से light वाज एक आना है और यहां से crew tool पी आना है और यहां पर इस तरह से 3 dot head कर लेना है यह dot head और यह बात अब जो last वाला dot है इसको थोड़ा उपर की तरफ करना है खाक एक भेटो ना सगे और एक नमबर dot को थोड़ा नीचे ही तरफ कर देना है इसे एक कर देना है यहां से done इसना वने बात अब तरना है color वाले tool पे यहां से color grading कर चलना है और shadow पे आना है से पहले इसके situation को बढ़ा लेना है और hue को 200 के आसपास रखना है और अब situation को 15 तक फिशे कम कर लेना है और अब चलना highlight वाले पार्ट पे इसके भी situation को बढ़ाना है और hue को 50 के आसपास रख लेना है yellow color पे और situation को फिशे 15 पर एंडशे कर लेना है इसे कर लेना है done तो देके हमारे photo में मस्त एक black tone आ चुकी है और इसी black tone को अगर दूसरी photo में देना चाहते हैं तो यहां पर simply three dots पे उपर click करना है right side और यहां से copy setting पे click करना है और इन setting को copy कर लेना है copy करने बाद अब अब अपनी दूसरी photo पे चलना है और यहां पर three dots पे click कर यह paste setting पे कर देना है और यह देखे मस्ट black tone आ जाएगी photo में अगर किसी photo में करना था ते अश्मिली स्ट्रेश एक copy setting करके paste देना है तो वीडियो पुसंद आए तो like कर देना यह देखे before after दिका देता हूं और चैनल को subscribe करना मत बूलना जैने बाद झाल